दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आपके अपने इस YouTube channel astroguide में आप सभी का स्वागत, सभी का welcome, अभिनंदन। दोस्तों ग्रहों की श्रृंखला में आज बात करेंगे शुक्र के राशि परिवर्तन के बारे में। शुक्र देव अपनी राशि जो है वो बदल रहे हैं आज। शुक्र अभी सिंह राशि में चल रहे थे और कुछ टाइम बाद शुक्र कन्या में प्रवेश करेंगे और कन्या राशि में शुक्र नीच के भी होते हैं, तो पूर्ण विवेचना करेंगे। गुजारिश आपसे यही है कि अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं, वीडियोस को पसंद कर रहे हैं, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जो है वो ज़रूर कर लें। आगामी दिनों में हम आपके साथ लाइव जो है वो जुड़ पाएंगे। दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों जब कभी शुक्र की बात होती है तो हमारे दिमाग में, हमारे जीवन में सबसे पहली बात आती है भौतिक सुखों की, सामाजिक सुखों की, संसारिक सुखों की। ये सब चीज़ें रिलेट करती हैं शुक्र से। शुक्र जहाँ पे शादीशुदा ज़िंदगी है, आपकी वाइफ है, वहीं पे मेटलिस्टिक जितने भी सुख होते हैं ये सब शुक्र से ही देखे जाते हैं। शुक्र को सूर्य, राहु, चंद्र खराब करते हैं तो वहीं बुध, शनि शुक्र को सपोर्ट भी करते हैं। शुक्र दो अंशों से मिलके बना है, राहु और केतु। राहु में गंदे विचार, केतु में अच्छी सोच। तो ये है शुक्र की विवेचना। बात करेंगे मेष लगन वालों की। मेष लगन के छठे भाव में शुक्र का गोचर हो रहा है। आपके द्वितीयेश सप्तमेश छठे में है। शुक्र छठे में नीच के भी होते हैं। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा अपने कोलीग से सावधान रहना है। लड़कियों या आपके किसी भी जातिकाओं से अगर आपके फ्रेंड्स हैं या आप उस सर्कल में रहते हैं तो वहाँ से आपको थोड़ा सा दूरी बना के रखना है। आपको अपनी वाइफ से बना के रखनी है। वहाँ पे उनको कहीं ना कोई उपहार जो है चांदी के रूप में आप उनको दे सकते हैं और अपने आप को आपने साफ सुथरा रखना है। कोई भी ऐसा डिसीज़न जो आप लेना चाह रहे हो ज़िंदगी को लेके, अपने बिजनेस को लेके, तो किसी की सलाह लेके ही वो आप कार्य करिएगा तो आपको उत्तम फल मिलेंगे। स्किन की इन्फेक्शन होने के आपके योग हैं। वृषभ लगन की बात करेंगे तो लग्नेश बनते हैं, पंचम में आएंगे बुध के साथ। तो यहाँ पे दोस्तों पंचम का शुक्र वो भी लग्नेश हो तो घूमने फिरने के योग बनते हैं, फिल्में, एंजॉयमेंट, बाहर घर से बाहर जाने के योग हैं। तो ओवरऑल मंथ आपके लिए प्रॉमिसिंग है। पैसे की आमदन का जरिया जो है वो भी अच्छा रहेगा और आपकी खुश तबीयत जो है वो आप अपने मन से, अपने दिमाग से रहेंगे।
5 किलो आटा आप मंदिर में देते रहेंगे तो शुक्र पंचम के फल आपको अच्छे मिलने शुरू हो जाएंगे। बात मिथुन की करेंगे तो मिथुन लगन बुध का लगन है, वैसे भी बुध के ये दोस्त माने गए हैं। आपके फोर्थ हाउस में आएंगे, द्वादश के भी स्वामी हैं और पंचम के भी स्वामी हैं। अब देखिए द्वादश और पंचम दोनों शुक्र की राशि है और आ रहे हैं फोर्थ हाउस में, तो सुखों को बढ़ा देंगे। सुखों के स्थान पे भौतिक सुखों का मालिक आके बैठ जाए तो मन प्रसन्न रहने के चांसेस बन जाते हैं। घर के अंदर कोई ना कोई सामान, सजो सजावट, कोई कार, कोई व्हीकल आप खरीद सकते हैं, मोटर गाड़ी खरीद सकते हैं और परिवार में आपको एक खुशनुमा माहौल जो है वो बनने के लिए तैयार हो रहा है। तो ओवरऑल मिथुन लगन वालों के लिए भी अच्छा है और ओवरऑल किसी पुराने दोस्त यार मित्र से आपकी मुलाकात हो सकती है और कर्म के क्षेत्र को भी शुक्र देखेंगे तो वहाँ पे भी आपको अपने कैरियर वाइज कोई ना कोई गुड न्यूज़ जो है वो मिल सकती है। ओवरऑल मंथ इंजॉयमेंट वाला है, मन प्रसन्न रहने वाला है, तो आपके लिए ये महीना शुक्र का गोचर आपके लिए अच्छा है। बात करेंगे हम कर्क लगन की, तो कर्क लगन के तीसरे भाव में शुक्र गोचर कर रहे हैं। तीसरे भाव में जब शुक्रदेव आते हैं तो भाग्य भाव को देखते हैं, तो छोटी मोटी यात्राएं आपकी हो सकती हैं, फैमिली ट्रिप आपका बन सकता है, छोटे भाई बहनों की शादी समारोह बन सकता है। अगर रिश्ते ढूंढ रहे हैं, रिश्ते नहीं आ रहे थे छोटे भाई बहनों को, तो वहाँ पे आपका ये जो मंथ है आगामी दिनों में आपको वहाँ से भी प्रॉमिसिंग या गुड न्यूज़ मिल सकती है। ओवरऑल परिवार के संबंध को लेकर अगर हम बात करें तो धार्मिक यात्राओं के ट्रैवल के योग जो है वो बनते हुए आपको दिख रहे हैं, तो कर्क लगन वालों के लिए भी समय अच्छा है। बात करेंगे हम सिंह लगन की। सूर्य का लगन है, एनर्जीफुल लगन होता है, किसी के आगे झुकता नहीं है, थोड़ा सा ईगो प्रॉब्लम इन लोगों के अंदर होती है। लेकिन सूर्य के लगन में बात शुक्र की करेंगे तो द्वितीय में आ रहे हैं, द्वितीय इनकी काल पुरुष की राशि भी बनती है। दूसरे भाव में शुक्र का गोचर कहीं ना कहीं आपको परिवार से जोड़ने वाला होगा, छोटा मोटा ट्रैवल आपका हो सकता है, कोई सेलिब्रेशन आप अपने परिवार में कर सकते हैं। पैसों का जरिया तो काफ़ी टाइम से रुका हुआ था, पैसा नहीं आ रहा था, तो उनके योगा योग भी बनेंगे और फैमिली में मिलजुल के आप कोई ना कोई कार्य, कोई समारोह जो है वो कर सकते हैं, कोई ना कोई फंक्शन आपकी कुटुंब में जो है वो देख सकते हैं आप। तो ओवरऑल सिंह लगन वालों के लिए भी टाइम बड़ा अच्छा है। शुक्र दोस्तों बेसिकली पैसा है, शोहरत है और आपका एंजॉयमेंट और लाइफस्टाइल है। तो शुक्र को आप उस नज़रिए से ही देखिएगा, यहाँ पे आपको दिमाग या फिर विचारों को नहीं देखना है। तो शुक्र कहाँ है? सुख के मालिक हैं, आपको ऐश प्रस्ती के मालिक हैं।
दोस्तों कन्या लगन की बात करेंगे तो कन्या लगन में शुक्रदेव आ रहे हैं। अब लगन का शुक्र खुद लगन में आके बैठ जाए तो भौतिक सुखों की वृद्धि करता है, एंजॉयमेंट की वृद्धि करता है। कहीं ना कहीं अपने आप पे आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, अपने कपड़ों पे ध्यान देंगे, अपनी सजो सजावट पे ध्यान देंगे, अपने शरीर पे ध्यान देंगे और दूसरे लोगों को अट्रैक्ट करने की एक क्षमता जो आपके अंदर होगी उसको आप ग्रैब करेंगे। तो लगन में शुक्र आपके अच्छे हैं, पैसे शोहरत के भी समय आपके लिए अच्छा रहेगा। थोड़ा सा यहाँ पे आपको अपनी वाइफ से बना के रखना है, उनको भी जॉब कैरियर प्रोस्पेरिटी के आगे आपको लेके आना है। तो ओवरऑल कन्या लगन वालों के लिए भी समय तंदुरुस्त और अच्छा है। एक नया सा उजाला आपके अंदर जो है प्रवेश करेगा और आपके अंदर एक क्षमता पैदा होगी कि मुझे हर चीज़ को ग्रैब करना है, वो जोश आपके अंदर पैदा होगा। करेक्टर को ठीक रखना है दोस्तों। तुला लगन की बात करेंगे तो द्वादश में है, लग्नेश द्वादश में जा रहे हैं, तो खर्चों के बाद में शुक्र का बैठना अच्छा है। खर्चे तो होंगे, लेकिन खर्चे किस पे होंगे? आपके खुद के शरीर के ऊपर। कहने का भाव आप अपने कपड़ों पे खर्चा करेंगे, वाइफ को कोई ना कोई खर्चा आप करवा सकते हैं या उनके लिए आप कोई ना कोई चीज़ गिफ्ट जो है वो ले सकते हैं। ओवरऑल अपने बेडरूम सुखों में वृद्धि करेंगे और कहीं ना कहीं आपको दूसरे लोग अट्रैक्ट भी करेंगे। दोस्तों आप जो काफ़ी टाइम से कुछ ना कुछ चीज़ परचेज़ करने की सोच रहे थे, तो ये वो समय है कि यहाँ पे आपके खर्चे जो हैं आपके परिवार को लेके, आपके खुद को लेके जो है वो देखने को मिल रहे हैं। तो ओवरऑल ट्रैवल के भी योग बनते हैं और खर्चे के योग भी बनते हैं, लेकिन जो खर्चा होगा वो आपके लिए अच्छा है, बुरा नहीं है। वृश्चिक लगन की बात करेंगे, लाभ भाव में शुक्र गोचर आ रहा है, तो लाभ भाव द्वितीय सप्तम द्वादश के मालिक लाभ भाव में, तो बिजनेस का कोई ट्रिप बन सकता है, किसी स्त्री के द्वारा आपकी इनकम का जरिया खुल सकता है, नौकरी की प्रमोशंस के योग बन सकते हैं। और आपको यहाँ पे आपकी वाइफ के जो भाई हैं उनसे बना के रखनी है। और सबसे ज़रूरी चीज़, शुक्र जब 11वें भाव में आते हैं, भोग विलास के साथ साथ शुक्र जब खाना नंबर 11 में आते हैं तो इनको घूमता हुआ लट्टू बोला गया है दोस्तों। तो यहाँ पे शनि अगर आपकी कुंडली में अच्छे होंगे तो खाना नंबर 11 का शुक्र आपको धन, वैभव, शोहरत सब कुछ देगा। दोस्तों बात हम करेंगे धनु लगन की, तो धनु लगन के कर्म के भाव पे शुक्र का आना, कहीं ना कहीं अगर आप मैरिड हैं तो आपकी स्त्री को कोई ना कोई जॉब, कोई ना कोई वर्क प्लेस जो है वो मिल सकता है, कोई ना कोई गाड़ी, कोई व्हीकल आप खरीद सकते हैं और यहाँ पे आपका ट्रैवल का योग बनता है। तो धनु लगन वालों के लिए भी ये शुभ है। धनु लगन वालों के लिए वैसे शुक्र जो हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं क्योंकि ये बेसिकली गुरु का लगन है, लेकिन स्टिल भाव के अनुसार शुक्र यहाँ पे आपको अच्छे और पूर्णतः अच्छे फल देंगे। आपके कर्म के प्लेस के ऊपर कोई ना कोई आप पेंटिंग्स, कोई ना कोई आप ऐसी चीज़ जो है वो परचेज करेंगे जो आपके कर्म के क्षेत्र को बढ़ा देगी। कुछ सजो सजावट का सामान आप खरीद सकते हैं। तो ओवरऑल शुक्र का ये गोचर आपका अच्छा है। दोस्तों बात करेंगे मकर लगन की, तो मकर लगन के भाग्य भाव में गोचर होगा। तो भाग्य भाव बृहस्पति का भाव है, बृहस्पति की जड़ में शुक्र बैठेंगे, लगन में शनि चल रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे शुक्र जब भाग्य भाव में आते हैं तो थोड़ा सा अगर आप मैरिड हैं तो स्त्री जातिका को कोई ना कोई कष्ट, सेहत को संबंधी लेकर कोई ना कोई स्किन प्रॉब्लम्स जो है वो देते हैं। तो यहाँ पे खुशियों को ज़्यादा जाहिर मत करिएगा और अपने काम को होने से पहले उसका ढिंडोरा जो है वो ना पीटिएगा। कहने का आप अपनी बातों का बखान मत करिएगा। ट्रैवल के योग बन रहे हैं, धार्मिक यात्राएं आप कर सकते हैं। और यहाँ पे शुक्र को अच्छा रखने के लिए आप काली गाय की सेवा जो है तुरंत एक महीना करेंगे तो आपको अच्छे फल जरूर मिलेंगे। बात करेंगे हम कुंभ लगन की, तो कुंभ लगन में आ रहे हैं अष्टम भाव में। तो अष्टम भाव में शुक्र का कुछ ना कुछ जो वैभव है, शोहरत है, वो कुछ फीका सा पड़ जाता है दोस्तों, क्योंकि अष्टम भाव शनि और मंगल का मंगल बध का भाव है। तो शुक्र एक लग्जरी प्लेनेट है, शोहरत का प्लेनेट है, खुशियों का भी कहीं ना कहीं ये शुक्र देखा जाता है, क्योंकि शुक्र से ही आपको संसारिक सुख मिलना है। अष्टम भाव थोड़ा सा पीड़ा का भाव है, तो यहाँ पे लड़ाई झगड़ों का जो है वो समावेश बन सकता है। किसी स्त्री जातिका से आपकी बदनामी होना यहाँ पे हो सकता है, तो वहाँ से उन चीज़ों को अवॉइड करिएगा। ओवरऑल शुक्र अष्टम में बैठकर द्वितीय को देखेंगे तो यहाँ पे आपको पैसे का फ्लो जो है पूरा महीना बनता हुआ दिखेगा। तो बेसिक कंडीशन यहाँ पे आपको अपनी वाइफ से बना के रखना है, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, और आपके इन लॉस की तरफ से आपको कोई ना कोई बेनिफिट जो है वो मिल सकता है। दोस्तों बात करेंगे मीन लगन की, तो मीन लगन के सप्तम में शुक्र है। सप्तम का शुक्र वो भी बुध के साथ, शुक्र बुध सूर्य, तो कहने का भाव कारक भी वहीं पे बैठे हुए हैं और राशिपति भी वहीं पे बैठे हुए हैं, क्योंकि बुध और शुक्र दोनों सप्तम के ही कारक हैं। तो खुशियों भरा समा आपके लिए पूरा महीना रहेगा। इंजॉयमेंट करेंगे, कपड़े खरीदेंगे, बाहर जाएंगे, आउटिंग करेंगे, लग्जरी को भोगने की कोशिश करेंगे, पैसा भी होगा, दिमाग भी होगा, नई ऑप्शंस भी मिलेंगी, तो पूरा महीना आपका ये अच्छा निकलेगा। सबसे बड़ी बात यहाँ पे आपको रिश्ते जो है शादी के वो आ सकते हैं, और कोई बिजनेस स्टार्टअप करना है तो आप कर सकते हैं। स्त्री जातिकाओं से आपको बेनिफिट मिलेगा और यहाँ पे अंदर एक अच्छी सी खुशी जो है वो आप प्लेजर जो है वो फील करेंगे। तो मीन लगन वालों के सप्तम में शुक्र अच्छे फल देने वाला है। दोस्तों ये था मेष से लेके मीन लगन तक शुक्र का हर बाप का फल।
शुक्र संसारिक भौतिक सब चीज़ों का स्वामी जो है वो बोला गया है। तो इस गोचर में, शुक्र के गोचर में स्पेशली आपको आपकी जातिका को, अपनी स्त्री को, मैरिज लाइफ को देखना जरूरी होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और चैनल को शेयर और लाइक जरूर कर दीजिएगा। आने वाली वीडियोस में हम ऐसे ही टॉपिक्स लेके आते रहेंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।